दोस्तों, अगर आप एक लॉ स्टूडेंट हैं और अपने सीवी को एनहांस करना चाहते हैं तो लीगल इंटर्नशिप्स जितनी ज़्यादा से ज़्यादा आप करते हैं उतना ज़्यादा आपके सीवी को बेटर समझा जाता है बाय द फ्यूचर रिक्रूटर्स। और अगर वो internship एक गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन में आपने की हो तो उसको और भी बेहतर माना जाता है। तो दोस्तों, एक ऐसी ही अपॉर्चुनिटी के बारे में मैं आज बात करने वाला हूं आप सभी से। मेरा नाम है दिव्यांशु शर्मा और मैं स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल पे जिसका नाम है legal pedagogy. तो दोस्तों, ये समर internship निकाली गई है एनएचआरसी के द्वारा, National Human Rights Commission के द्वारा, जो कि एक गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन है जिसमें 80 स्टूडेंट्स को वो लेने वाले हैं। तो दोस्तों, सारी डिटेल्स डिस्कस करेंगे इस पर्टिकुलर वीडियो में। उसके साथ ही साथ ये भी जानेंगे कि कैसे आपको पूरा इसमें अप्लाई करना है, क्योंकि इसका जो प्रोसेस है वो थोड़ा बहुत कॉम्प्लेक्स रहता है। वहीं मैं आपको बताना चाहूंगा कि अगर अभी तक आपने हमारे legal pedagogy के इंस्टाग्राम पेज को फॉलो नहीं किया है तो आप बहुत सारे अपडेट्स से दूर रह पा रहे हैं, क्योंकि वहां पर हम रेगुलर इंटर्नशिप्स के बारे में, सर्टिफिकेट कोर्सेज के बारे में अपडेट देते रहते हैं। तो दोस्तों, एनएचआरसी ने ये पूरा प्रोसेस निकाला था 16 मई को। ये पीडीएफ मैं हमारे टेलीग्राम चैनल पे डाल दूंगा, वहां से आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो ये internship जो है चार हफ्तों की रहने वाली है, 10 जून से लेके 5 जुलाई तक। तो चार हफ्तों की internship रहेगी। उसके बाद यहाँ पे बताया गया है कि कौन-कौन स्टूडेंट्स इसमें एलिजिबल हैं। तो अगर आप थ्री ईयर एलएलबी कोर्स के सेकेंड ईयर या फिर थर्ड ईयर में हैं तो आप एलिजिबल हैं इसके लिए। वहीं अगर आप फाइव ईयर बीएलएलबी या बीबीएलएलबी के कोर्स के स्टूडेंट हैं, अगर आप फोर्थ और फिफ्थ ईयर में हो तो आप भी एलिजिबल हो, अलॉन्ग विद दो students who are pursuing LLM. जो एलएलएम अभी कर रहे हैं वो भी इसके लिए एलिजिबल हैं। यहाँ पर पर एक एज लिमिट रखी गई है कि एज आपकी कम से कम 28 साल से कम होनी चाहिए 1 मई 2024 तक। 1 मई 2024 को अगर आपकी एज 28 साल को एक्सीड कर जाती है तो आप एलिजिबल नहीं होंगे इस internship के लिए। उसके साथ ही साथ आपको एक एलओआर चाहिए होगा, लेटर ऑफ रिकमेंडेशन, जो कि आपके यूनिवर्सिटी के जहां से आप लॉ कर रहे हैं वहां के एचओडी, डीन, ये लोग दे सकते हैं। एलओआर के लिए क्या जरूरी होगा, एक फॉर्मेट दिया गया है इस पीडीएफ में, वहां पर वो सारी डिटेल्स फिल करेंगे, उसको स्कैन करके आपको अपलोड करना पड़ेगा। वो सारा प्रोसेस भी अभी हम जानेंगे इस वीडियो में। उसके साथ ही साथ आपको क्लास टेंथ से लेके क्लास टेंथ से लेके लॉ के प्रीवियस सेमेस्टर तक की सारी ही मार्कशीट चाहिए होंगी। और अगर आपने एक इंटरनेट कॉपी निकाली हुई है जिस कॉलेज में आप हैं, जहां से लॉ कर रहे हैं, उसकी मार्कशीट की आपको अटेस्टेड कॉपी चाहिए होगी जो आपके एचओडी अटेस्ट करेंगे, आपकी डीन अटेस्ट करेंगी। तो एलएलबी की तो सभी मार्कशीट्स आपको अटेस्ट करानी होंगी अपने कॉलेज के डीन या एचओडी से, और बाकी सारी जो मार्कशीट्स हैं वो आपको अपलोड करनी होंगी टेंथ ट्वेल्थ ग्रेजुएशन की उस पर्टिकुलर वेबसाइट पर जाकर।
वहीं एक स्टेटमेंट ऑफ पर्पस का भी यहाँ पे जिक्र है, जो कि आपको 300 से लेके 500 शब्दों में लिखना पड़ेगा वेबसाइट पर जाके, जहां से आप अप्लाई करेंगे कि क्यों आप एनएचआरसी में वर्क करना चाहते हैं, क्या इंटेंशन है उसके पीछे, क्या पर्पस आप अचीव करना चाहते हैं। तो 300 से 500 शब्दों के बीच में आपको उसको लिखना पड़ेगा। पर अगर आप पहले एनएचआरसी में internship कर चुके हैं तो आप री एलिजिबल नहीं है, आप फिर से इस internship के लिए अप्लाई नहीं कर सकते हो। तो 80 बच्चों को लिया जाएगा और 5 एडिशनल बच्चों को और लिया जाएगा जिनको वेट लिस्ट में रखा जाएगा, जो कि दिल्ली एनसीआर के होंगे। पर ये जो 80 बच्चे होंगे ये ऑल ओवर इंडिया से सिलेक्ट किए जाएंगे। और अगर आप दिल्ली एनसीआर के बाहर से आ रहे हैं और न्यू दिल्ली में क्योंकि internship होगी और ये ऑफलाइन internship है, ऑनलाइन वर्चुअल internship नहीं है, तो आपके आने जाने का भी जो ट्रेन टिकट होगा 3 टायर एसी का, वो एनएचआरसी ही बियर करेगा। और दोस्तों ये एक फ्री internship नहीं है, इसमें आपको इन 4 हफ्तों के लिए बारह हजार रुपए का स्टाइपेंड भी दिया जा रहा है। बारह हजार रुपए का स्टाइपेंड मिलेगा। उसके अलावा लास्ट में अलग-अलग कॉम्पिटिशन्स ऑर्गेनाइज किए जाएंगे, तो उसमें भी अगर आप विजेता बनते हो, उसको जीतते हो, तो भी आपको कैश रिवॉर्ड दिया जाएगा। पर कैश रिवॉर्ड से ज्यादा बहुत इंपॉर्टेंट है कि आपके सीवी को इतना ज्यादा एनहांस करेगा, क्योंकि बहुत नामी ऑर्गेनाइजेशन है, गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन है, तो आगे जब आप उसको सीवी में आपके रिफ्लेक्ट करेगा तो आपको एक किक स्टार्ट मिलेगा अपने करियर में। और दोस्तों लास्ट डेट है इसकी 26 मई 2024 शाम 6 बजे तक आप अप्लाई कर सकते हैं, पर लास्ट डेट का कभी भी इंतजार नहीं करना चाहिए। अगर आप इस वीडियो को अभी देख रहे हैं तो सारा प्रोसेस समझ लीजिए और तुरंत जाके अप्लाई कर दीजिए अगर आप इसके एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया को मीट आउट कर पा रहे हैं। तो दोस्तों इसी पीडीएफ में ये एलओआर का पूरा फॉर्मेट दिया गया है, इसको आप भरवा लें अपने डीन से, एचओडी से, और उसको स्कैन करके वहां पे अटैच कर दें। तो दोस्तों कहां से आपको ये पूरा फॉर्म फिल करना है, आपको जाना है N H R C dot N I C dot in इस पर्टिकुलर वेबसाइट पे। जब आप यहाँ पर जाएंगे तो ट्रेनिंग एंड रिसर्च में जाइए, फिर summer winter, winter internship programme में क्लिक करिए, यहाँ पे जाके अप्लाई ऑनलाइन में जाइए। और जब आप यहाँ पर जाएंगे तो यहाँ पे सारी ही गाइडलाइंस दे दी गई हैं जो मैंने अभी आपको बताई है कि कैसे कैसे कौन-कौन एलिजिबल हैं और क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स आपको चाहिए होंगे। जब आप इसको पूरा पढ़ लें तो यहाँ पे नो क्लिक कर दें। अगर आपने इससे पहले यहाँ पे internship नहीं की है एनएचआरसी में तो नो क्लिक कर दें, प्रोसीड का बटन दबा दीजिए। उसके बाद ये एक ऑप्शन यहाँ पे आपको दे देगा, आपका मोबाइल नंबर डालना है, आपको अपनी ईमेल आईडी डालनी है, ये जो यहाँ पे न्यूमेरिकल्स दिए होंगे इसको यहाँ पे फिल करना है और एक ओटीपी रिक्वेस्ट करना है। जब आप ओटीपी रिक्वेस्ट कर लेंगे तो आपके मोबाइल फोन पे जो आपने यहाँ पे फिल किया है वहां पे एक ओटीपी आएगा, उसको भरने के बाद आप सीधा आ जाएंगे यहाँ पर, ठीक है। यहाँ पे आपको ये पूरा फॉर्म भरना है जिसमें आपको डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने होंगे, ठीक है। ये अभी पूरा पेज खुल नहीं रहा है क्योंकि मैंने ओटीपी यहाँ पे नहीं डाला है, तो ये पूरा ही फॉर्म आपको फिल करना होगा स्टेप बाय स्टेप। कोई भी दिक्कत आए तो कमेंट सेक्शन में बताइएगा, मेरी टीम आपको रिप्लाई करेगी और आपकी क्वेरी को सॉल्व करेगी। तो ऐसे ही और कंटेंट के लिए दोस्तों हमें सपोर्ट करें, इंस्टाग्राम पे हमें जरूर फॉलो कर लें क्योंकि बहुत सारी लीगल अपडेट्स हम वहां पर डालते रहते हैं। और चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। Thank you so much. Har Har Mahadev, take care.